लो फ्रेंट्स वेलकम टू मैं चानल अलीभाई परपटी ब्लॉग पर आपका फिर से स्वागत हैं आज फिर आपके लिए नई प्लॉट का वीडियो लेका है हूँ जो आपको वही दिखरा एने चाठाइस का चिपक की दुरुगा मंदिर इस तरह का मतलब ऐसा प्लॉट का वीडियो आप मेरे चानल पर देखे हो येगा तो वह सब है कि रेसिडेंस था घर बनाने आज लिजिए आज घर बनाईए पर अभी जो आपको प्लॉट हम दिखा रहे हैं यह खेती खेती के लिए है अभी या इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं या खेती कीजिए जैसा है जब इसका रेट बढ़ेगा इस एरिया में जब घर बनने लाएगा तो आप बेचिएगा तो लगभा कई गुना इसका रेट मिलेगा आप ही परजेंट में लेते हैं तो आप इसमें खेती भी कर सकते हैं तो बहुत सारे मेरे क्लाइंट का रिक्वार्मेंट था कि कुछ खेती क या जमीन देखाईए, तो यह दिखरा से करीब सारे 3 किलोमेटर पे, इससे पहले आप मेरे बीडियो देखे हुआएगा, यहाँ से करीब 1.5 किलोमेटर पहले था, और उसी इसे 1.5 किलोमेटर आगे है, जो आगे राइट में एक फारम है, जो अंडा वाला फारम खुला वहां से दिर्गा चोक से राइट आएंगे तो आपको जब आप भगवानपुर साइट से कच्छीपक की साइट से जब दिघरा आएंगे तो राइट आना होगा आप सरमस्तिपुर से आएंगे तो लेफ्ट आना होगा वही जो सारे तीन किलोमेटर आप आएंगे इस रोड में यह प्रधामंति रोड है पीज रोड है काफी चोरी है नक्सा में भी चोड़ा होगा कम्प्लीट मानके चलिए लगभग अठारा फिट बना हुआ है पीज इसका चोड़ा फिट का होगा यह प्लोट जो आप देख रहे हैं यही प्लोट है करीब करीब यह सारे पांच कठे का प्लोट है काफी रेजनेबल प्राइज में है एक भाई लिखेंगे और दो भाई का है एक भाई का है एक भाई का है तो एक भाई का हिस्सा है जिन भाई को लेना हो कंटे कर सकते हैं इन्वेस्टमेंट और देखे बगल में आपको ठीक ऐसा ही प्लोट है वो बॉनरी करके छोड़े हुए एही आगे आप राइट लेंगे आगे जाके तो आपको मतुरापूर और परस्वत्तमपूर निकल जाए गएगा उसी हो करके आप तुर्की फाइवेर फोर्लाइन को टच कर सकते हैं अगर आप लेफ्ट जाएंगे यहां से तो ही आपको मनियारी हाई स्कूल वहां से काजी इंडा फिर आप एनेज पर जा सकते हैं तो लुकेशन अच्छा है आगे जूम करके दिखाता हूं दोस्तों आपको घर दिखता होगा देखिए यह सब घर मान के चलिए यहां से करीब एक किलो मीटर से सवा किलो मीटर पर एक तरफ से पुड़ा बसती है तो जिन भाई को लेना हो वाटसेप पर कंटेक करेंगे आपको इसका रेट हम वाटसेप पर बता देंगे करीब इसका फ्रोंट जो होगा करीब करीब 32 हो जाए या 33-34 हो जाए इतना फ्रोंट होगा लंबाई तो दोस्तों काफी है और किसी भाई को मान के चलिए कि अगर फॉर्म खोलना हो मुर्गी फॉर्म या ओ अंडे वाले हो या ऐसे लेयर फार्मिंग हो या बॉयलर हो तो उनके लिए भी यह बहतर प्लोट है और दोस्तों यहां से बस्ती जो आपको बोले हैं लेफ्ट में भी बस्ती काफी करीब है थोड़ा सा आगे चल के दिखाते हैं आपको इससे पहले जो हम आपको देखा है कि एक सावा किलो मीटर पे गाउं बस्ती है यहां तो दोस्तों देखिए एकदम हाफ किलो मीटर भी नहीं है करीब मानके चली कि 200 मीटर से 200 मीटर के आस पास में देखिए बस्ती है कि पूरा कि दोस्तों मीटर पे बस्ती है तो यहां तो आज भी कुछ भी काम किया जा सकता है जो इस आप से आप लूकेशन देख रहे हैं कि ओकेशन दोस्तों और मेरा चैनल को सब्सक्राइब करेंगे ताकि इससे भी सस्ता सस्ता प्लोट का वीडियो आने वाला है अगले दो चार पान दिनों में तो आपको मीस ना हो